Inter organisational conflict simple सी बात है, अगर हम इसको समझें तो एक सोसाइटी में काफी सारी ऑर्गेनाइजेशंस काम करती हैं, तो इन ऑर्गेनाइजेशंस को किसी ना किसी रीजन की वजह से एक दूसरे के कांटेक्ट में आना ही पड़ता है और इस कांटेक्ट में आने की वजह से इनका आपस में Conflict भी स्टार्ट हो जाता है। यहां पर मैं बात कर रहा हूं जब दो ऑर्गेनाइजेशंस आपस में Conflict जनरेट कर लेती हैं या किसी न किसी वजह से एक दूसरे के कांटेक्ट में आती हैं और उनकी ओपिनियंस मैच नहीं करती हैं, तो जब दो ऑर्गेनाइजेशंस के बीच में Conflict पैदा होता है तो उसको हम बोलते हैं Inter Organisational Conflict. अब इनका आपस में कांटेक्ट में आने का रीजन क्या हो सकता है? क्योंकि कभी-कभी इन कंपनीज के प्रोडक्ट सेम होते हैं। अब प्रोडक्ट सेम है तो एक कंपनी दूसरी कंपनी में नजर रखेगी, या एक कंपनी ने एडवर्टाइजमेंट अच्छी निकाल दी तो दूसरी कंपनी उसके ऊपर नजर रखेगी, या किसी कंपनी ने प्रोडक्ट पहले से ज्यादा अच्छा निकाल दिया तो दूसरी कंपनी को बहुत ध्यान रखना पड़ेगा, या किसी कंपनी ने कस्टमर को सर्विसेज देनी बहुत अच्छी स्टार्ट कर दी, कस्टमर को सर्विसेज अच्छी दे रहा है तो दूसरी कंपनी क्या करेगी, अपनी सर्विसेज और आगे बढ़ाएगी, या किसी कंपनी ने टेक्नोलॉजी या टेक्निक्स बहुत अच्छी फॉलो करनी स्टार्ट कर दी तो दूसरी कंपनी को भी ध्यान रखना पड़ेगा, क्योंकि टेक्निक अगर अब हम भी चेंज नहीं करेंगे तो हम कंपटीशन में से पिछड़ जाएंगे। या हो सकता है कि कोई कंपनी अच्छे से अच्छे एम्प्लॉइज को अपनी कंपनी में रिक्रूट कर रही हो, अच्छे से अच्छे एम्प्लॉइज को हम अपनी तरफ अट्रैक्ट कर रहे हैं, तो दूसरी कंपनी को भी अभी ज्यादा एफर्ट करने पड़ेंगे। तो इन रीजंस की वजह से कुछ ऑर्गेनाइजेशंस के बीच में Conflict स्टार्ट हो जाता है, तो इस Conflict को हम बोलते हैं Inter Organisational Conflict. तो सिंपल सी बात है कि ये Conflict ऑर्गेनाइजेशन के दो ऑर्गेनाइजेशंस के बीच में स्टार्ट हुआ है, तो इसको हम कह सकते हैं ना कि ये कंपटीशन है। अब इस कंपटीशन का फायदा कहीं ना कहीं सोसाइटी को मिलता है। क्यों मिलता है? अब एक कंपनी ने मान लो प्राइस कम कर दी है तो दूसरी कंपनी भी क्या करेगी, प्राइस कम, इसका बेनिफिट किसको मिलेगा, सोसाइटी के लोगों को। एक कंपनी ने नौकरियां बहुत ज्यादा निकाल दी तो दूसरी कंपनी भी क्या करेगी, नौकरियां और ज्यादा निकालेगी, तो इसका बेनिफिट किसको मिलेगा, सोसाइटी को। एक कंपनी ने प्रोडक्ट की क्वालिटी बहुत अच्छी कर दी तो दूसरी कंपनी क्या करेगी, प्रोडक्ट की क्वालिटी उससे भी ज्यादा अच्छी करेगी, बेनिफिट किसको होगा, सोसाइटी को होगा। अब बात आती है कि ये Conflict पैदा होने का कारण क्या होता है, क्योंकि कुछ कंपनीज के जो एम होते हैं, टारगेट होते हैं, वो सेम होते हैं, जिसकी वजह से Conflict स्टार्ट हो ही जाते हैं। ये काफी सारे रीजन हम ऑलरेडी स्टडी भी कर चुके हैं, जिसकी वजह से दो ऑर्गेनाइजेशन के बीच में Conflict पैदा हो जाता है। पर कभी-कभी देखने में आया है कि ये Conflict एक ऑर्गेनाइजेशन और गवर्नमेंट एजेंसी के बीच में भी होता है। जरूरी नहीं है कि ये Conflict दो कंपनीज के बीच में भी होता हो, जरूरी नहीं है कि ये Conflict दो कंपनियों के बीच में होता हो, ये Conflict एक कंपनी और दूसरा गवर्नमेंट एजेंसी, दो इस टाइप की ऑर्गेनाइजेशन के बीच में भी हो सकता है। पर जब भी Conflict आता है इस तरह का, इसको कंट्रोल भी किया जा सकता है। कैसे? गवर्नमेंट के कुछ रूल्स होते हैं, रेगुलेशंस होते हैं, लॉज होते हैं, या कह लीजिए सोशल कुछ नॉर्म्स हैं, सामाजिक कुछ परंपराएं हैं, जिनके अकॉर्डिंग हम इस प्रकार के Conflict को कंट्रोल कर सकते हैं, मिनिमाइज कर सकते हैं।
मैंने आपको इसी वीडियो के डिस्क्रिप्शन बॉक्स में इस कंप्लीट वीडियो का लिंक भी दिया हुआ है, तो आप चाहें तो वो भी देख सकते हैं। तो मिलूंगा मैं आपको नेक्स्ट वीडियो में। यहां तक का वीडियो देखने के लिए आपका धन्यवाद।